तहसील लहरपुर की कोल्हूपुर परियोजना पर अब तक खर्च किए गए करोड़ों रुपए पानी में डूब जाने के आसार बन गए हैं। परियोजना का काम पूरा न कराए जाने से दर्जनों गांव का अस्तित्व भी खतरे में है। यही नहीं, सिंचाई विभाग जल शक्ति मंत्री के निर्देशों को भी ठेंगा दिखाया जा रहा है। तेईस मई को कोल्हूपुर परियोजना का निरीक्षण करने पहुंचे मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह ने परियोजना का काम पंद्रह दिनों में पूरा करने के साथ ही वहीं पर स्थित नाला का मुहाना बंद करने के निर्देश दिए थे, लेकिन नाला का मुहाना बंद करना तो दूर रहा, परियोजना का काम भी अभी तक अधूरा पड़ा हुआ है, जिससे कोल्हूपुर, जयपालपुर, गलबापुर, औरंगाबाद, मुंगलापुर, अम्बैला सहित कई गांवों पर कटान का खतरा बना हुआ है। इन गांवों के करीब 8000 आबादी की नींद उड़ गई है। ग्रामीणों का कहना है कि कार्यदायी संस्था गांव की सुरक्षा को लेकर उतना फिक्रमंद नहीं है जितना परियोजना के पैसों में बंदर बाट को लेकर है। इसका अंदाजा इसी से लगाया जा सकता है कि खड़े किए गए परक्यूपाइन के नेट बोल्ट कि खड़े किए गए परक्यूपाइन को नेट बोल्ट से बांधकर पतले तार के सहारे रोक दिया गया है, जो जंग लगने से ही टूट जाएगा। बता दें कि कोल्हूपुर परियोजना पर चार सौ तिहत्तर पॉइंट साठ लाख रुपए खर्च कर 700 मीटर में परक्यूपाइन स्टड निर्माण कराया जा रहा है। यहाँ कार्य की शुरुआत इसी वर्ष मार्च में हुई थी। चार माह बीत जाने के बाद भी काम अधूरा पड़ा हुआ है, जबकि करीब दो सप्ताह पहले उफनाई शारदा घाघरा ने कटान व बाढ़ से सैकड़ों गांवों के लोगों का जीवन तबाह कर चुकी है। परियोजना का काम बंद होने और नाला का मुहाना खुला रहने से ग्रामीण चिंतित हैं। कटान रोको संघर्ष मोर्चा के विनीत कुमार ने eye india को बताया।
मेरा नाम विनीत कुमार है, कटान रोको संघर्ष मोर्चा अध्यक्ष बसंतापुर। हमारे वहाँ कोल्हूपुरवा की परियोजना दो करोड़ पैंतीस लाख की अनुमानित है, जिस पर जो है नाले के पहले चौदह नंबर कटर के बाद नाला पड़ता है। नाले में माननीय मंत्री, जल शक्ति मंत्री महेंद्र प्रताप सिंह जी कह गए थे कि परियोजना इतना नाला बंद कर दी जा, दिया जाए, इस पर जल्दी से जल्दी काम किया जाए, लेकिन सिंचाई विभाग के अधिकारी अभी तलक उस नाले पर कोई भी निर्णय नहीं लिया है और कोई भी अधिकारी उस पर जवाब नहीं दे रहा है। हम कई बार सिंचाई विभाग के अधिकारियों से कह चुके हैं, लेकिन अभी तलक उस पर कोई डिसीजन नहीं लिया गया है।
नमस्कार, मैं हूं Satish Kaushik, actor, director, producer और आपका चहेता हास्य कलाकार। मेरा नाम है कैलेंडर, मैं तो चला किचन के अंदर, और आप मुझे देख रहे हैं eye india पर। देखते रहिए eye india.
खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए eye India.